Sanju Samson IPL में बना रहे हैं बहुत सारे रन, पर बीसीसीआई उनको फिर भी नहीं ले रही, जबकि वो बना रहे हैं इतनी सारी फिफ्टीज जस्ट फॉर फन।
यार वो तो फन अपना कर रहे हैं, लेकिन भाई ये जो बीसीसीआई है उनके आंखों के आगे मेरे ख्याल से गोटियां लगी हैं।
हाँ।
तो
गोटियां तो लगी हैं, क्योंकि जिस तरीके की इनिंग संजू सैमसन लगातार खेल रहे हैं, माना आईपीएल में वो दो बार जीरो पे आउट भी हो गए हैं, पर जिस तरीके से अभी जो आखिरी मैच था, आखिरी मैच, और वो वाली भी 50 ऐसी अभिषेक के जब इतने सारे विकेट गिर गए, तीन चार विकेट गिर गए, बिल्कुल को, किसी को नहीं लग रहा था कि राजस्थान जीतेगी, वहां से उन्होंने जो काउंटर अटैकिंग इनिंग खेली, इतनी जबरदस्त पारी संजू सैमसन की कि उसके बाद हर्षा भोगले ने भी ट्वीट कर दिया है कि अगर मेरी चले तो मैं संजू सैमसन को टी ट्वेंटी टीम में रोजाना खिलाऊंगा।
भाई दो फिफ्टीज, दो फिफ्टीज हैं भाई साहब। <laughs> यार लेकिन चली तो नहीं रही है ना उनकी, चल तो बीसीसीआई के आगे किसी की नहीं रही है, और हर्षा भोगले की तो कतई नहीं चल रही है।
चल तो किसी की नहीं रही है,
जब वो, वो बस उन्होंने स्ट्राइक रेट का एक थोड़ा सा पंगा लिया था, बहुत सारे लोग कह रहे हैं वो जो विराट बाद में रन बनाने के बाद छाती ठोक रहे थे वो हर्षा भोगले के लिए था, लेकिन वो तो अलग मैटर चल रहा था।
बिल्कुल। हाँ। यार पता नहीं हर्षा भोगले के लिए क्यों छाती ठोक रहे हैं, क्योंकि हम लोग भी छाती ठोक कर बार बार ये बात कह रहे हैं कि संजू सैमसन आपकी टी ट्वेंटी टीम के लिए बहुत ही बढ़िया बैट्समैन है, क्योंकि ना सिर्फ वो नंबर चार पर वैसी बैटिंग कर सकता है जैसी हर टी ट्वेंटी टीम में एक स्पेशलिस्ट चाहिए होता है। जब टीम इंडिया के शुरुआत के बड़े बड़े विकेट एकदम से गिर जाते हैं और टीम ढह जाती है।
यार मुझे तो ये सिर्फ ये एक प्रॉब्लम है कि आप ऐसे में एक विकेट कीपर वाला रोल भी जो है आप एक टेम्पररी बंदे को दे रहे हो।
हम्म हम्म बिल्कुल,
आप यहाँ पे सिर्फ बैट्समैन की बात कर रहे हो, मैं कह रहा हूँ संजू सैमसन के साथ वैल्यू एडिशन क्या क्या है। संजू सैमसन के
उसकी तो फॉर्म भी टेम्परेरी है, क्लास भी टेम्परेरी है उसका तो।
नहीं देखिए वो, वो तो लेकिन नाम के आगे कमाल और लाजवाब और वो बहुत चीजें और लगा देते हैं ना।
कमाल और लाजवाब लगाकर आकाश चोपड़ा उनके लिए भले ही कितने भी डमरू बजा लें, लेकिन
लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि संजू सैमसन के साथ आपको एक बेहतरीन विकेट कीपर मिल जाता है, संजू सैमसन के साथ आपको एक पोटेंशियल लीडर मिल जाता है जो कप्तानी कर सके, क्योंकि इस बार भी आईपीएल में अगर हम देखते हैं हार्दिक पांड्या और संजू सैमसन के अलावा अगर आप किसी और कैप्टन को देखना चाहो तो शायद उतने प्रोमिनेंटली आपको ना दिखे उस तरीके से जिस तरीके से लीडरशिप कर रहे हैं वो, और सिर्फ इस सीजन में, पिछले सीजन में भी।
बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म यार मैं बिल्कुल, और लगातार दो सीजन में और लगातार दो साल से जो team India T twenty world cup में गंदी तरीके से हार कर आ रही है, उसमें आपको जितनी भी कमी दिखाई दे रही है वहां पर संजू सैमसन एक ऐसा रोल प्ले करते हैं जो कि उस कमी को पूरा किया जा सके।
हम्म
संजू सैमसन आपके पास विकेट कीपर भी है। अब विकेट कीपर के नाम पर पहले टीम इंडिया ने पिछले दो साल से ऋषभ पंत को खिलाया, ठीक है, क्योंकि ऋषभ पंत टेस्ट में बहुत तेज बैटिंग कर रहे थे तो ये लगा कि भाई टी ट्वेंटी में तो वो बहुत ही बेहतरीन बैटिंग करेंगे, पर ऐसा नेचुरल चीज है, पर ऐसा होता नहीं है, पर ऐसा हुआ नहीं।
करेक्ट, ये तो नेचुरल है, ये तो नेचुरल है, टेस्ट में अच्छा करते हैं। अभी अभी आप यकीन आप यकीन कीजिए मेरा, अभी रहाणे साहब टी ट्वेंटी में बहुत बढ़िया कर रहे हैं, है ना, अब उनको डब्ल्यूटीसी में मौका मिल जाएगा, आप देख लीजिएगा, क्योंकि टी ट्वेंटी में अच्छा करना मतलब टेस्ट में सिलेक्शन, यही तो होता है।
हाँ हाँ हाँ, उनको टेस्ट नहीं नहीं बिल्कुल नहीं, बिल्कुल हो सकता है ऐसा, लेकिन भाई अभी तो पिछले दो साल में जो वर्ल्ड कप हुए वहां पर आपने ऋषभ पंत को ट्राई किया, अब ऋषभ पंत इंजर्ड हैं तो आप केएल राहुल के साथ चल रहे हो, मतलब एक आदमी जो उस रोल के लिए जो जो रोल आपको चाहिए उसके लिए इतना फिट है।
हाँ।
संजू सैमसन नंबर चार पर आते हैं, अपने नेचुरल शॉट्स लगाते हैं, फास्ट बॉलर पर अच्छा खेलते हैं, स्पिनर पर अच्छा खेलते हैं, कट अच्छे लगाते हैं, पुल अच्छे लगाते हैं, भाई विकेट कीपिंग भी बढ़िया करता है, लीडरशिप रोल की जैसे कि आपने बात कही, कल को हार्दिक पांड्या अगर इंजर्ड हो गए तो फिर वहां पर एक अच्छी लीडरशिप भी दिखा सकते हैं संजू, जो दुनिया को पता है।
हम्म देखिए संजू सैमसन की सबसे बड़ी मुसीबत ये है कि वो आम तौर पे इंजर्ड नहीं होते हैं।
हाँ। हाँ।
किस्मत उनकी ऐसी खराब है, जब वो टीम इंडिया में आते हैं तभी इंजर्ड होते हैं। जब इनको मौका मिला भी था तब ये चले गए थे, और उसके बाद बीसीसीआई की मतलब याददाश्त जो है कतई गजनी हो रखी है कि भाई उसके बाद अगर वो एक सीरीज में इंजर्ड हो गया, दो मैच के लिए नहीं खेलेगा।
हाँ नहीं। हम्म। हाँ। बाकी सबके लिए याद आ जाता है, बाकी सबके लिए याद, श्रेयस अय्यर के लिए याद आ जाएगा, बाकी सबके बुमराह के लिए याद आ जाएगा।
भाई बुमराह के भाई बुमराह याद है इनको, दीपक चाहर याद है इनको, इनको बाकी सारे जितने जा रहे हैं एनसीए के परमानेंट रेजिडेंट बन चुके हैं जितने सारे लोग, इनको वो सारे याद रहेंगे।
हाँ।
But who is Sanju Samson, who is who is that guy?
Sanju, हाँ बार बार हर तीन महीने बाद हुई संजू सैमसन, मतलब ये एक अलग अलग फिल्म चल रही है बीसीसीआई की।
भोला।
और यहाँ पर हर्षा भोगले ने ये जो ट्वीट करके जो थोड़ी सी आग लगा दी है वो, हाँ।
मेरे को लग रहा है कि इनको कमेंट्री वमेंट्री प्यारी नहीं है अपनी, मेरे को सच में लग रहा है, क्योंकि वेंकटेश प्रसाद को तो नहीं थी तो हमें समझ में आता है, लेकिन हर्षा भाई तो अच्छा कर रहे थे।
<laughs> नहीं क्योंकि क्योंकि बीसी हाँ हाँ। मतलब आईपीएल की एक ही इनिंग में छह छक्के लगाना, ये जितना मतलब मैक्सिमम टाइम जिसने किया है वो आदमी है क्रिस गेल।
हम्म
लेकिन अगर ये पूरी की पूरी लिस्ट बनाऊं तो इसमें संजू सैमसन अकेले इंडियन प्लेयर हैं, अकेले इंडियन प्लेयर जिसने छह बार एक इनिंग में छह छक्के से ज्यादा मारे हैं। तो मतलब ये आदमी जब चलता है तो भाई कबूतर बना देता है दूसरी टीम का, लेकिन नहीं, संजू सैमसन नहीं चाहिए, हम कुछ भी रख लेंगे, हम कुछ भी ले लेंगे, पर संजू सैमसन नहीं लेगा हम।
नहीं चाहिए ना। हम्म तो भाई पीछे से आपके वो भी तो आता है एक, वो क्या नाम है, वो शर्मा जी थे एक, वो बड़ा मतलब ऐसे लेट लेट के बातें कर रहे थे ऐसे, है ना, तो हाँ वो मतलब वही मैं तो पता नहीं क्या क्या जाग गया था उस दिन तो, लेकिन उन्होंने जो जो बातें कही थी तो वो कह रहे थे कि सैमसन जो है उसके पीछे इतना ज्यादा सोशल मीडिया का सपोर्ट रहता है, हमें हमारे ऊपर प्रेशर आ जाता है, वरना मतलब क्या ही जरूरत है संजू सैमसन को कंसिडर करने की, ये तो हमारे ऊपर लोगों का प्रेशर आ जाता है, हम ऐसे हो जाते हैं कि हमारे घर के शीशे ना तोड़ दे कोई आके, इसीलिए संजू सैमसन को कंसिडर करना पड़ जाता है, वरना अच्छे क्रिकेटर को हम क्यों ही सेलेक्ट करेंगे भला।
हाँ। हाँ हाँ चेतन जी, हाँ उनके अंदर की चेतना जाग जाग उठी थी। हाँ। हाँ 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 नहीं बिल्कुल। इसलिए हमें लेना पड़ता है। हाँ यार सही बात है, मतलब संजू सैमसन के लोगों को, लोग ये कह रहे हैं कि संजू सैमसन का फैन फॉलोइंग बहुत ज्यादा है। भाई फैन फॉलोइंग उस बंदे की इसलिए है क्योंकि वो लगातार अच्छा कर रहा है और आप लगातार ही उसे मौका नहीं दे रहे हो। आप उसको मौका दो और जो कम से कम जिस कमी से टीम इंडिया गुजर रही है कम से कम उसको तो पूरा होने दो। पर क्या अब जिस तरीके से संजू सैमसन ने अब ये दो इनिंग्स खेली हैं, पिछले साल राजस्थान को वो आईपीएल के फाइनल में लेकर गए अपनी कप्तानी से, बढ़िया पारी भी खेली, बीच बीच में आपको वो वाले प्रदर्शन भी देखने को मिले जिस पर आपने कहा वाह यार ये प्लेयर अभी तक टीम इंडिया में क्यों परमानेंट नहीं है।
हम्म करेक्ट, हम्म मजा आ गया, मजा आ रहा है आकाश।
उसके बाद <laughs> उसके बाद अब जो पांच इनिंग्स हुई हैं अभी तक, उसमें भी तीन इनिंग में उसने लगभग मैच विनिंग स्कोर खेले हैं।
करेक्ट।
तो क्या अब बीसीसीआई के लिए ये ज्यादा मुश्किल नहीं होगा? टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भाई अगले एक साल में ही आ जाएगा, अगले ही साल यूएस में होना है वो वर्ल्ड कप।
हम्म
क्या अब संजू सैमसन को इग्नोर करना आसान होगा बीसीसीआई के लिए?
नहीं देखिए आसान नहीं होगा ये, एक्चुअली संजू सैमसन ने बीसीसीआई के लिए सिरदर्दी बढ़ा दी है, क्योंकि वो जब आपको मौके दे रहे होते हैं,
हाँ हाँ नारियल ही फोड़ दिया बीसीसीआई के सर पे, चल तुम्हारी ऐसी की तैसी।
नहीं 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 आप मेरी बात नहीं समझ रहे। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि बीसीसीआई जब पहली एक मौके मतलब आपको रीजन ढूंढ के दे रही है केएल राहुल इतना अच्छा, केएल राहुल इसलिए जरूरी है, विकेट कीपिंग भी करके देता है आपको।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। हाँ।
अब यहाँ पे संजू सैमसन अच्छी बैटिंग करके खड़ा हो गया। अब बताइए वो क्या रीजन देंगे केएल राहुल के लिए? इतनी मुश्किल हो रही है उनको केएल राहुल जस्टिफाई करना, तो इसीलिए सरदर्द बढ़ा है।
ये बात तो है।
वो अभी ये नहीं ढूंढेंगे कि अच्छा वो कर रहा है चलो इसको रख लेते हैं, रिप्लेस करते हैं, नहीं, उनको अभी रीजन, अभी वहां पे सारी वो कौन सी होती है वो राउंड टेबल मीटिंग और ये मीटिंग और वो मीटिंग, अभी वहां ये चलेगा कि केएल राहुल को जस्टिफाई कैसे करके देंगे हम।
हाँ। हाँ। अभी तक तो ये भी था। हाँ हाँ हाँ। क्योंकि अभी तक तो ये भी था कि केएल राहुल में लीडरशिप क्वालिटी है, ये वाली बात भी थी ना कि केएल राहुल पोटेंशियल लीडर है।
हाँ,
तो यहां पर तो भाई आपका जो लीडर है ये पिछले बार आईपीएल में अपनी टीम को फाइनल में लेकर गया था और अभी तक नंबर वन पर चल रही है, ठीक है।
क्या ही फर्क पड़ता है
मतलब तो यार समझ में नहीं आ रहा, लेकिन संजू सैमसन के जो फैंस हैं, जो संजू सैमसन को चाहने वाले लोग हैं और जो इंडियन क्रिकेट को भी चाहने वाले लोग हैं, वो सब पूछ रहे हैं कि भाई अब और संजू सैमसन को क्या करना है इंडियन टी ट्वेंटी टीम में परमानेंट आने के लिए। अब तो आपके पास एक विकेट कीपर की भी प्रॉब्लम है।
कि आपको सबसे पहले के एस भरत को इंजर्ड करवाना है,
हाँ, केएस भरत तो टेस्ट टीम में है, लेकिन
लेकिन वो संजू सैमसन से पहले के एस भरत को भी आगे रख लेंगे कि भाई संजू सैमसन तो है ही नहीं ना, देखिए कंटेंशन में ही नहीं है,
से आगे हर आदमी संजू सैमसन से आगे चल रहा है। दिनेश कार्तिक विकेट के पीछे चार बार फंबल कर रहे हैं, वो भी आगे ही चल रहे होंगे वैसे अभी भी, वो भी आगे चल रहे होंगे।
वो भी आगे चल रहे होंगे। मैं कह रहा हूँ रिद्धिमान साहा को भी बुला लेंगे, आ जाओ आ जाओ आप भी आ जाओ।
हाँ क्या हाँ गुजरात टाइटंस के लिए आप इतनी बढ़िया बैटिंग कर रहे हो
अभी वो पीछे डगआउट में विजय दहिया भी दिख रहे थे मेरे को, मैं कहा उनको भी ना बुला लें।
यहाँ पर?
कमेंट्री में नयन मोंगिया जी बैठे हुए कहीं उनको ना बुला लें।
हाँ वो बुला लें बिल्कुल, काफी बहुत पीछे चल रहे हैं।
तो मेरे ख्याल से अभी संजू सैमसन जो है बहुत पीछे हैं कंटेंशन में,
और ईशान किशन ने भी फाइनली 115 इनिंग्स के बाद रन मार दिए हैं, तो ईशान किशन भी आ गई होंगे उनसे।
और और फंबल कितने बढ़िया कर रहा है वो। तो देखिए ईशान किशन भी आगे कंटेंशन में आ गया है।
फंबल तो बहुत ही बढ़िया कर रहा था। हाँ ये बात तो है। तो संजू सैमसन को रोकने के लिए काफी सारे रीजंस लगेंगे। आपको क्या लगता है कि वाकई में अभी भी बीसीसीआई संजू सैमसन को टीम में आने से रोक सकती है? क्या वाकई में आप भी सोचते हैं इस तरीके से जैसा हर्षा भोगले सोचते हैं कि संजू सैमसन को परमानेंटली टीम इंडिया का कम से कम टी ट्वेंटी टीम का हिस्सा होना चाहिए? जो भी संजू सैमसन के बारे में आपके विचार हैं वो आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, क्योंकि मेरे विचार तो बिल्कुल साफ हैं कि टीम इंडिया में संजू सैमसन की टी ट्वेंटी टीम में बिल्कुल जगह है। हो सकता है वनडे में अभी ना हो, मैं लगातार ये बात कर रहा हूं, नहीं तो लोग कहेंगे कि अरे भाई आप तो वो उस बारे बात कर रहे थे।
हम्म,
वनडे की टीम में शायद अभी संजू सैमसन एवरेज वहां पर भी बढ़िया है, पर शायद अभी उतनी जगह ना हो, लेकिन टी ट्वेंटी टीम में तो आपको संजू सैमसन को खिलाना ही खिलाना चाहिए।
एवरेज वहां भी अच्छी है उसकी,
आपका क्या कहना है ये आप कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दीजिए। बाकी क्रिकेट से जुड़ी हुई खबरें लगातार लेकर आ रहे हैं। आईपीएल पर जबरदस्त, मतलब शानदार कर्री कवरेज, मतलब तारा सितारा आवारा, मतलब सब लोग मिलकर यहां पर बढ़िया से बढ़िया कवरेज लेकर आ रहे हैं आपके लिए।
शानदार कर्री ताबड़तोड़।
तो अगर आईपीएल से जुड़ी हुई जो भी कवरेज देखनी है उसके लिए आप अनकट को SUBSCRIBE कर लीजिए। फेसबुक, यूट्यूब, इंस्टाग्राम सब जगह हम हैं, वहां पर आकर अनकट को SUBSCRIBE करना मत भूलिएगा। मेरा नाम है चैन रस्तोगी और आप देख रहे हैं अनकट।
मैं हूं अभिषेक मनचंदा। अंक।